मंटी तो भी आ रही व्लॉग में ज़्यादा
ले नहीं आ रही।
ब्लॉग में। तो यहाँ पर देखिए हमारे डॉगी का तमाशा देखिए आप।
ले भूखा आ जाएगा।
तो हमने इसको ना एक कुरकुरे दिया था तो इसको खाना नहीं था तो ये खेल कर रहा था उसका, उसको उछाल उछाल के फेंक रहा था।
ए फ़ोन मत गिरा दियो। पगलेट।
ले।
अब नहीं करेगा पगलेट। बोर हो गया।
तो गाइज़ आज मैं आपके लिए बिल्कुल एक नया व्लॉग लेके आई हूँ। इसमें मैं आपके लिए MEESHO से मैंने कुछ डेकोरेटिव आइटम्स परचेज़ करे थे, तो मैं आज आपको उनका रिव्यू दूँगी कि आप भी अपने घर के लिए उन आइटम्स को ख़रीद सकते हैं। तो MEESHO ऐप जो है वो बहुत ही अच्छा ऐप है, जिसमें जिसमें कि मतलब बहुत ही
अब नहीं मसल पाएगा
मसल।
रीज़नेबल रेट में आपको सारी चीज़ें मिल जाती हैं।
अब मैं इसको
तो मैं आज आपको दिखाऊंगी कि मैंने क्या-क्या चीज़ें ली हैं।
अबे मसल।
तो मैंने चार चीज़ें, चार आइटम्स मैंने परचेज़ किए थे, जिसमें है एक ये नाइट लैम्प और दो वॉल हैंगिंग और एक वॉल क्लॉक। तो देखिए ये नाइट लैम्प था और ये दो वॉल हैंगिंग थे। दोनों के डिज़ाइन अलग-अलग हैं और उनका रेट भी अलग-अलग है। मैं आपको स्क्रीनशॉट लगा दूंगी, तो आप जाकर ऐप में चेक कर सकते हैं और आप अपने लिए परचेज़ कर सकते हैं। तो ये बहुत ही सुंदर वॉल हैंगिंग है, इसको हम बहुत ही अलग-अलग तरीके से अपने घर में इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये दीवार में इसको टांग टांग सकते हैं हम लोग और उसमें हम जो है बहुत ही अलग-अलग डेकोरेटिव आइटम, छोटे-छोटे डेकोरेटिव आइटम्स भी हम MEESHO से ख़रीद सकते हैं। आप ऐप में जाकर चेकआउट कर सकते हैं कि उसमें कितने छोटे-छोटे डेकोरेटिव आइटम्स इसमें सजाने के लिए भी आपको वहीं से मिल सकते हैं। तो मैंने सिर्फ ये वॉल हैंगिंग परचेज़ किया था और जो ये नाइट लैम्प था वो मैंने इसमें रखकर इसको इसका यूज़ किया था वॉल हैंगिंग का। तो ये जो दूसरा वॉल हैंगिंग है ये थोड़ा आ, कम रेट का था, क्योंकि इसका डिज़ाइन उससे थोड़ा कम डिज़ाइन था इसमें, तो इसलिए उसका दोनों के रेट में फ़र्क है, लेकिन दिखने में दोनों ही बहुत सुंदर हैं। तो देखिए ये नाइट लैम्प भी बहुत ही सुंदर था और ये ग्लास का बना हुआ है और इसमें इसका जो डिज़ाइन है ये बहुत ही सुंदर लगता है जलाने के बाद। देखिए ये कितना अच्छा लग रहा था और रात को जब हम इसको जलाते हैं तो ये और भी बहुत ही सुंदर लगता है। तो आप इसको अपने घर के लिए, आप लोग भी नाइट लैम्प इसको ले सकते हैं। तो देखिए मैंने इस तरीके से वॉल हैंगिंग में इसको रख के मैंने इसको डेकोरेट किया था।
इसको हम दो तरीके से हम इसको यूज़ कर सकते हैं, लगा सकते हैं नाइट लैम्प को। एक तो हम इसको वॉल में हैंग कर सकते हैं, लेकिन ये ग्लास का था तो इसलिए मुझे थोड़ा डर लग रहा था कि कहीं ये गिर ना जाए, गिर के टूट ना जाए, तो इसलिए मैंने इस तरीके से इसको वॉल हैंगिंग पे रख कर इसको डेकोरेट कर लिया था। तो ये कितना सुंदर लग रहा है गाइस। और जो ये सेकंड वाला वॉल हैंगिंग है, इसको भी देखिए मैंने इस तरीके से दीवार में टांगा है और इस पे मैंने राधा कृष्ण की मूर्ति रखी है। तो देखिए ये कितना सुंदर लग रहा है।
सोना।
तो इस तरीके से हम इसको अपने अपने तरीके से हम इसको डेकोरेट कर सकते हैं। और सभी आइटम्स की जो स्क्रीनशॉट है वो मैं लगा दूँगी इसके साथ, तो आप देख लीजिएगा। तो ये आइटम्स के जो रेट हैं वो ऊपर नीचे होते रहते हैं। मैंने अलग रेट में लिया था, अब इसका रेट अलग हो चुका है। तो फोर्थ आइटम मैंने ख़रीदा था ये वॉल क्लॉक, जो कि पहले मुझे थोड़ी डिफेक्टिव रिसीव हुई थी, लेकिन इस अगर आपको कोई चीज़ डिफेक्टिव या कोई टूटी हुई चीज़ या ख़राब चीज़ रिसीव भी होती है तो वो रिटर्न हो सकती है। तो मैंने इसको रिटर्न करवा दिया था। तो दोबारा जो मुझे पीस रिसीव हुआ है बहुत ही अच्छा रिसीव हुआ है और इसको काफ़ी दिन हो गए हैं और ये अच्छे से चल रही है। तो आप भी इसको अपने घर के लिए परचेज़ कर सकते हैं। और ये नाइट लैम्प देखिए, रात को जलाने पे देखिए कितना सुंदर लग रहा है, इस तरीके से इसका लुक आता है। तो गाइज़ बस इतना ही आज के व्लॉग में। उम्मीद है आपको मेरी व्लॉग पसंद आया होगा। Bye bye guys.